क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें आपको फाइंड करने बोला है के की वैल्यू और वन और फोर के मिड की वैल्यू। ओके, तो हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन। पहले हम के फाइंड करेंगे। हमें क्वेश्चन में पी ऑफ एक्स दे के रखा हुआ है और आपको एक्स क्या पुट करना है वो भी मेंशन किया हुआ है। ओके, तो हम वन बाय वन जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ वैल्यू पुट करके और के की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो पहले हम लिख लेंगे पी ऑफ एक्स कितना है वो आपका देखो, के अपॉन एक्स प्लस वन फैक्टोरियल, और जहाँ पे आपको एक्स लेनी है वैल्यू वन टू और थ्री। तो पहले हम वन से स्टार्ट करेंगे, तो के अपॉन एक्स की जगह वन पुट करेंगे, one plus one factorial it means two factorial. Two को स्प्लिट करो तो वो टू ही रहने वाला है। देन पी ऑफ टू, जहाँ पे हम एक्स की जगह अब क्या पुट करेंगे, two, two plus one factorial, तो के अपॉन थ्री फैक्टोरियल, तो के अपॉन स्प्लिट करो थ्री टू ज़ा सिक्स, तो सिक्स हो जाएगा। नाउ पी ऑफ थ्री, जहाँ पे अभी आप थ्री पुट करोगे, थ्री प्लस वन फैक्टोरियल, तो के अपॉन फोर फैक्टोरियल, तो फोर से लेके पूरा वन तक का फैक्टर आप मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, तो के बाई ट्वेंटी फोर। अभी आपकी वन टू और थ्री की वैल्यूज आई है बट के नहीं आया है। तो हमें पता है पी ऑफ एक्स अगर फाइंड करना है तो जो भी आपको क्वेश्चन में दिया होता है उन सबको जब आप एडअप करते हो तो वैल्यू कितनी आती है उसकी, वन आती है। ओके, तो पी ऑफ वन कितना है आपका वो लिख लो के by two. P of to कितना है आपका के बाई सिक्स। के बाई थ्री कितना है आपका वो है के by twenty four is equal to one. अभी आप देखो नीचे यहाँ पे कॉमा सेम नंबर नहीं है तो आप क्या करोगे इसका एलसीएम ले लोगे, तो सबको आपको सेम करना होगा। ओके, तो टू में ट्वेंटी फोर कब आता है, ट्वेल्व सा, तो ऊपर भी ट्वेल्व से मल्टीप्लाई, तो ये आपका हो जाएगा ट्वेल्व। और सिक्स में ट्वेंटी फोर कब आता है, सिक्स फोर सा ट्वेंटी फोर, तो इंटू फोर कर दो, ये आपका हो जाएगा four K, and this will be twenty four one सा ट्वेंटी फोर, तो ये वन के ही रहने वाला है, इज इक्वल टू वन। सबको एडअप कर दो, twelve plus four sixteen plus one seventeen, तो आपका आया seventeen K upon twenty four is equal to one. हमें के फाइंड करना है तो के को यही रहने दो, ट्वेंटी फोर वहाँ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा और सेवनटीन आ जाएगा नीचे, तो के हमारा फाइंड हो गया।
अभी हमारा ख़त्म नहीं हुई है वैल्यू अभी हमें एक और चीज़ फाइंड करने बोला है। क्या बोला है? कि आप वन और फोर के बीच का वैल्यू फाइंड करो। अगर यहाँ पे इक्वल टू होता तो हम वन को भी लेते और फोर को भी लेते, यहाँ पे इक्वल टू होता तो। बट यहाँ पे कोई साइन नहीं है, सिर्फ़ लेस देन है। तो हम ये नंबर को छोड़ के जो भी बीच का नंबर आएगा उसको ले लेंगे। मतलब कि P of two plus P of three इसकी वैल्यू पूछिए आपको। ओके सो आप पहले पी ऑफ़ टू फाइंड करोगे and then P of three उसको एड अप कर दोगे। तो यहाँ पे देखो पी ऑफ़ टू कैसे फाइंड करेंगे हम? पी ऑफ़ टू की वैल्यू कितनी है हमारे पास? पी ऑफ़ टू था, वो था आपका के बाई सिक्स मतलब के अपॉन सिक्स तो के कितना है आपका? Twenty four by seventeen upon six ध्यान रखो, यहाँ बहुत होती है कंफ्यूजन बहुत बच्चों को। ये जब आपका ये फ्रैक्शन फॉर्म में हो तो आप नीचे के नंबर को भी आप फ्रैक्शन फॉर्म में रखो ओके तो क्या आएगा देखो, आपको अभी कन्वर्ट करना है उसको, ये डिवीज़न में ना तो उसको आप ले लो अभी मल्टीप्लिकेशन में twenty four upon seventeen into one by six okay तो ये सिक्स कट होगा सिक्स फोर ज़ा तो आपका वैल्यू आ गया फोर बाई सेवनटीन तो आप अब लिख लो आप four by seventeen same way से आप पी ऑफ़ थ्री फाइंड करोगे। जो आपका पी ऑफ़ थ्री है, वो कितना है देखो, वो आपका है के अपॉन ट्वेंटी फोर मतलब के अपॉन ट्वेंटी फोर इसको आप लिख लो के कितना है आपका? Twenty four upon seventeen divide by twenty four इसको भी सेम आप ले लो फ्रैक्शन फॉर्म में। Now twenty four upon seventeen into ये हो जाएगा रेसिप्रोकल तो वन अपॉन ट्वेंटी फोर ये कट हो गया, क्या बचा आपका? वन बाई सेवनटीन तो पी ऑफ़ थ्री आपका कितना आ गया? वन बाई सेवनटीन दोनों को एडअप कर दो, आपका आ गया answer five by seventeen clear है? Now question number four इसमें आपको देखो, आपको x और पी एक्स देके रखा है। पहले आपको बोला है फाइंड करो वैल्यू किसकी? K की, और उसके बाद उसका वेरिएंस फाइंड करो। ओके सो बहुत के बुक में यहाँ पे शायद फोर के लिखा होगा तो आप फोर के स्क्वायर लिख लो, जिसमें आपका फोर के स्क्वायर है, वहाँ पे पीछे आंसर आपको मीन का दिया हुआ है। थोड़े बहुत कंफ्यूजन से तो बट आपके आंसर्स अलग आ सकते हैं। अगर आप फोर के स्क्वायर लेते हो, अगर फोर के लोगे तो भी ऑब्वियसली आंसर अलग आएँगे। तो एक बार आप देख लेना आप किस फॉर्म से सॉल्व कर रहे हो, ठीक है? आपका क्वेश्चन कौन सा है? फ़िलहाल मेरे में फोर के स्क्वायर है तो हम यही वाला यूज़ करने वाले क्वेश्चन।
ओके, now question क्या दिया है पहले हम लिख लेंगे। आपको x और px दिया हुआ है, तो कितना है आपका x? Minus two, minus one, zero, one and two. आपको देके रखा है p of x k by three, k by three, k by three, two k and four k square. Clear है? अभी क्या करना है आपको, एज यूजुअल हम पहले फाइंड करेंगे k की वैल्यू। तो k की वैल्यू फाइंड करना मतलब क्या, सारे वैल्यूज को प्लस कर दो तो वैल्यू कितनी आनी चाहिए, वो इक्वल टू वन होनी चाहिए। तो वही स्टेप हम फॉलो अप करेंगे यहाँ पे। Okay, is equal to one. अभी यहाँ पे ऐसे लेना पड़ेगा, कॉज देखो ये फ्रैक्शंस में है और ये नॉर्मल नंबर है, तो इसे भी हम यहाँ पे ले लेंगे फ्रैक्शन में। ओके, जब आप कॉमन लोगे नीचे आपका नंबर आएगा थ्री, मतलब आपको आपका बेस यहाँ पे क्या होना चाहिए थ्री, तो यहाँ पे क्या आएगा मल्टीप्लाई थ्री से हो जाएगा, and same for this multiply हो जाएगा थ्री से, ये तो वन से ही रहेगा, मतलब कि ये k plus k plus k plus three two ज़ा सिक्स के प्लस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व के square is equal to one. अभी जो भी लाइक टर्म्स उसको एड अप कर दो आप, तो देखो one two three, three plus six nine, so nine के plus twelve के square is equal to three वहाँ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा इज इक्वल टू थ्री। अभी इसे आप क्या करना है, आपको प्रॉपर फॉर्म में लिख देना है ट्वेल्व के स्क्वायर प्लस नाइन के, यहाँ आ जाएगा तो हो जाएगा minus three is equal to three equal to zero. अब स्प्लिट कर दोगे आप, बट उससे पहले देखो नंबर बड़े हैं और तीन में जा रहे हैं, तो आप अगर जितना छोटा नंबर कर दो उतना इजी हो जाएगा आपको आगे सम सॉल्व करने के लिए। ओके, तो यहाँ पे देखो थ्री निकल रहा है तो मैं थ्री कॉमन निकाल दूंगी यहाँ पे, तो three four के स्क्वायर प्लस थ्री थ्री के, और ये थ्री कब जाएगा वन से, is equal to zero. Okay, now three तो यहाँ डिवाइड में होकर जीरो हो जाएगा पूरा, तो हमारे पास क्या बचा अभी सिर्फ फोर के square plus three के minus one is equal to zero. अब हमें थ्री को स्प्लिट करना है इस फॉर्म में कि मल्टीप्लाई करके फोर आए और प्लस माइनस करें तो हमारा वैल्यू आना चाहिए यहाँ पे थ्री। ओके, तो यहाँ पे हम फोर वन ज़ा फोर यूज कर सकते हैं, फोर वन ज़ा फोर नंबर भी आ गया, फोर माइनस वन थ्री, तो स्प्लिट अप कर देंगे। So four के square plus four के माइनस वन के minus one is equal to zero. Now common क्या निकलेगा, फोर के कॉमन निकला, तो यहाँ क्या बचा के प्लस वन, है ना। अब इसको ले लो, बाहर माइनस साइन है तो अंदर की हो जाएगी साइन चेंज, Okay, now four k minus one और एक आपका बना k plus one is equal to zero. इसका मतलब आपकी दो वैल्यू आ गई है के की। ओके, नाउ के का वैल्यू फाइंड कर लेंगे, ये वहां जाएगा तो वन और फोर आ जाएगा डिवीजन में और के उस तरफ गया तो माइनस वन। ओके, सो यहाँ पे हम लेंगे k is equal to one by four, cause ये नेगेटिव के वैल्यू अगर रखते हैं तो वैल्यू हमारी लेस देन हो जाएगी काफ़ी, जो वन से कम हो जाएगा। पर हमारा पी क्या बोलता है, वो हमेशा वन होना चाहिए, डेट्स वाई हम यहाँ पे लेंगे पॉजिटिव वैल्यू। ओके, तो वन बाय वन आप फिलअप करोगे यहाँ पर। तो पहला वाला क्या है आपका के बाई थ्री, तो k by three it means k कितना है आपका वन बाई फोर, नीचे क्या है थ्री, इसको भी रखो आप फ्रैक्शन फॉर्म में। So one by four into one by three, तो के बाई थ्री कितना आ गया आपका one by twelve. Now second third का भी सेम है एंड फोर्थ का क्या है देखो टू के दिया हुआ है, मतलब टू के, तो two into one by four you will get two by four. And last one is four k square. Now four k square is equal to four into one upon four का स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्सटीन, तो आपका हो जाएगा फोर बाय सिक्सटीन। क्लियर है सबको? अगर आप चाहो तो रिड्यूस भी कर सकते हो, वापस से एलसीएम भी नहीं पड़ेगा क्योंकि आपका बेस यहाँ पे सेम है ही नहीं। ओके, जब भी आप के फाइंड कर लो तो वापस से आप इसी, इसी फॉर्म में लिखो आंसर्स। जैसे कि आपका x कितना है यहाँ पे, आपका ये x है कहाँ से कहाँ तक है आपका माइनस टू टू टू, मतलब minus two minus one zero one two. दूसरा आपका है p of x, p of x पहला आपका था के बाई थ्री जिसकी वैल्यू हमारी आ गई है वन बाई ट्वेल्व, इसकी वैल्यू है आपकी वन बाई ट्वेल्व। थर्ड भी आपका था वन बाई ट्वेल्व, फोर्थ आपका है टू के जो कि आपका आ गया है two by four and last one आपका आ गया है four by sixteen. Okay, so इसे आप एलसीएम लेके प्रॉपर कर लो, आपका वैल्यू वन आ जाएगा। इसके आगे आपको बोला है फाइंड करने बोला है इसमें आपको वेरियांस। वेरियांस कैसे फाइंड करेंगे हम, फॉर्मूला पता ना वेरियांस का, जहाँ पे आपको ई एक्स स्क्वायर को माइनस करना पड़ता है उसके मीन से। ठीक है, तो आपको एक बार मीन निकालना पड़ेगा जहाँ पे इन्हें मल्टीप्लाई करके प्लस, और एक बार निकालना पड़ेगा ई एक्स स्क्वायर जहाँ पे इसको आप डबल करके फिर मल्टीप्लाई करोगे और प्लस करोगे। ओके।